दिल्ली में ईवी पर सबसे ज़्यादा इस वक्त फोकस किया जा रहा है। ईवी के Future को लेकर काफ़ी ज़्यादा सरकार सोच रही है। तो ईवी का क्या है Future, क्या है सरकार की सोच, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली के Transport Minister Kailash Gahlot ji.
जी, All well.
सर कैसे हैं आप? Sir सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी बहुत ही नॉर्मल तरीके से कि ये ईवी के पीछे क्या सोच थी सरकार की?
देखिए, ईवी के पीछे सोच ये थी कि दिल्ली के पोल्यूशन को कैसे कम करना है, और apart from other steps which have been taken by Delhi government, तो जब हम ट्रांसपोर्ट सेक्टर की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो व्हीकल से पोल्यूशन निकलता है उसको हम कम कैसे करें।
जी।
तो फिर इसी आ, सोच के साथ और जो माननीय सीएम अरविंद केजरीवाल जी का विजन था कि भाई दिल्ली का पोल्यूशन हमें कम करना है, आ, तो इसीलिए फिर Delhi Delhi EV vehicle policy launch किया 2020 में, और उसमें काफ़ी सारे इंसेंटिव्स अलग अलग तरह के चीज़ें हमने रखी जिससे Electric व्हीकल्स को एक पुश मिले, क्योंकि जितने ज़्यादा Electric व्हीकल्स दिल्ली की सड़कों पे दौड़ेंगे उतना ही प्रदूषण जो है वो कम होगा।
जी। जी। जी, तो भी दिल्ली में पूरे देश में सबसे ज़्यादा ई बसेस चल रही हैं, तो ये जो ई बसेस के पीछे ई बसेस को लाने की जो सोच थी और अभी तक इसमें कितनी दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ा, क्या कुछ दिक्कतें थी या आसानी से हो गया?
नहीं, आसान तो नहीं है क्योंकि ये न्यू टेक्नोलॉजी है और देश में पहली बार हो रहा था कि इतने बड़े पैमाने पे, इतने बड़े स्केल पे इलेक्ट्रिक बसेस को इंडक्ट किया जा रहा है।
जी।
और बसेस की जब हम जब बात करते हैं तो अगर इसको हम प्राइवेट व्हीकल्स के कंपेयर करें तो हमारी एक इलेक्ट्रिक बस जो है वो दिन में लगभग 200 किलोमीटर चलती है।
जी।
हमारा जो प्राइवेट व्हीकल है, हम ऑन एन एवरेज हम अपने प्राइवेट व्हीकल से 10 से 20-30 किलोमीटर यूजली चलते हैं। तो बसेस जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक बसेस दिल्ली की सड़कों पे होंगी उतना ही ज़्यादा उसमें फिर पोल्यूशन में कमी होगी। I think it was a big challenge क्योंकि इलेक्ट्रिक बसेस को रोल आउट करना, उनका प्रोक्योरमेंट करना, फिर उनको uh, किस प्रकार से वो टेंडर फ्रेम होने हैं, और इलेक्ट्रिक बसेस को इंडक्ट करने के साथ एक बहुत जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है, ऐसा नहीं है कि हमने इलेक्ट्रिक बस को लाके पार्क कर देना है, लेकिन वो पार्क जहाँ पर होगी फिर उसके लिए उसको चार्जिंग की व्यवस्था भी करनी है।
व्यवस्था करने।
और एक डिपो को इलेक्ट्रीफाई करने के लिए आपको पूरी प्लानिंग उसमें करनी पड़ती है। जो बिजली विभाग हैं, जितने डिस्कॉम्स हैं, पावर डिपार्टमेंट, हमारा जो D T L Delhi Transco limited, क्योंकि आ, किस डिपो को कहाँ से बिजली देनी है ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि अगर सपोज मान सोचिए आप एक डिपो में सौ बसें हैं, वो सौ बसें एक साथ जब चार्ज होती हैं तो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की कंजम्पशन होती है और वो पूरे ग्रिड को इफेक्ट करती है।
राइट। इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होती है। राइट।
तो I think it was a very challenging task, but माननीय सीएम साहब के मार्गदर्शन में, उनके गाइडेंस में हमने ये जो इंडक्शन है पूरा इलेक्ट्रिक बसेस का बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको प्लान किया है और इसको एग्जीक्यूट भी बहुत अच्छे तरीके से हम करेंगे।
जी बिल्कुल करेंगे। अभी दिल्ली में बसेस में फीमेल्स के लिए, महिलाओं के लिए फ्री सर्विस है, फ्री यात्रा करने की, इसमें मार्शल्स भी अपॉइंट किए गए हैं, तो इसमें कितना खर्चा आ जाता होगा, कितना बजट आप कैसे मैनेज करते हो इसको?
नहीं, बजट तो देखिए सीएम साहब ने बार बार कहा है कि जब बात एक आम आदमी की और दिल्ली वासियों को सेफ महसूस कराने की है तो फिर budget has never been an issue. और I think on an average हर साल लगभग I think around 200 crore जो है वो एक्सपेंडिचर हम बेयर करते हैं, जितने भी हमारे मार्शल्स जो हैं वो uh, बसों में हैं।
जी। अच्छा, ओके। सो काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता होगा आपके लिए। अभी दिल्ली में 400 नई ई बसेस ऐड हुई हैं, तो इसमें इलेक्ट्रिक होने के अलावा और क्या फैसिलिटीज़ हैं जनता के लिए?
नहीं, सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो तो इलेक्ट्रिक है। It is hundred hundred percent electric and वो हमने टैगलाइन लिखी हुई है ऊपर बसों में, it's is hundred percent electric and zero smoke, so there is no pollution.
Right right right. ji. Zero smoke, right. हाँ,
इसीलिए हमने इसको क्लैरिफाई किया है कि ये हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिक है, so pollution is not there.
ठीक।
अच्छा, नॉइज़ भी नहीं है, सो they are noiseless, comfortable हैं।
नॉइज़ भी नहीं है, right right right. तो जैसे आपने बोला पॉल्यूशन के लिए, तो पॉल्यूशन है एक मेन प्रॉब्लम है इस वक्त दिल्ली में, पॉल्यूशन काफ़ी है। तो पॉल्यूशन के लिए जैसे आपने ई व्हीकल अभी करे हैं, तो और क्या सरकार कर रही है और इससे क्या आपको लगता है क्या कुछ चेंजेस आए हैं, कुछ सॉल्यूशन निकला है अभी तक पॉल्यूशन के लिए?
नहीं, चेंज तो आ, बहुत आ, इसमें चेंज है। अगर आप देखें आ, 2015 से लेके अभी तक, as per the report which has been table by central government in the parliament, वो खुद कहती है कि 25 परसेंट जो है वो पोल्यूशन में रिडक्शन हुआ है 2015 से लेके। I think in this ये रिपोर्ट लगभग दो साल पहले की है, हमारी रिपोर्ट नहीं है ये, मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ, है ना।
जी। जी। <laughs> जी।
फिर आप कहेंगे कि हम ये हम, हम खुद अपनी तारीफ़ कर रहे हैं। सो ये रिपोर्ट हमारी नहीं है, रिपोर्ट टेबल हुई है पार्लियामेंट में और उसमें कहा गया कि 25 परसेंट जो है वो पोल्यूशन दिल्ली में कम हुआ।
जी जी जी। जी।
अब वो पोल्यूशन कैसे कम हुआ?
जी।
वन इज़ प्लांटेशन हमने खूब किया है, ग्रीन कवर दिल्ली का वन ऑफ the highest है कंट्री में।
जी। जी।
uh, बिजली ट्वेंटी फोर बाई सेवन है। आपको याद हो पहले पावर कट लगा करते थे आठ आठ नौ नौ घंटे के, उसको हमने दुरुस्त किया, जिसकी वजह से जिन, जिसकी वजह से जो लाखों जनरेटर चलते थे वो बंद हुए।
जी। राइट। जी। हम्म। जी।
जितनी फैक्ट्रीज़ में पोल्यूटिंग फ्यूल यूज़ हुआ करता था उसको किया। दिल्ली में पोल्यूशन और किस प्रकार से कम किया, डस्ट को हमने काफ़ी उसको रोका।
डस्ट को।
जो बर्निंग हुआ होती है सर्दियों में, है ना, उसको कंट्रोल किया।
पराली जलाई जाती है।
तो ये सारी चीज़ें हैं जो और इसके साथ साथ जो ट्रांसपोर्ट में एक बहुत बड़ा बदलाव है कि एज़ पर द रिपोर्ट्स 18 से 20 परसेंट जो पोल्यूशन है वो व्हीकुलर पोल्यूशन है।
राइट।
तो अगर हम सोचिए दिल्ली के जितने भी वाहन हैं, और संख्या बहुत है व्हीकल्स की दिल्ली में, one of the highest I think in the country.
हम्म। हम्म। Right.
So अगर हम जितने भी ये वाहन हैं अगर हम इनको इलेक्ट्रिक कर दें तो straight away we can say कि हमने और 20 परसेंट पोल्यूशन जो है वो और हमने कम कर दिया।
हम्म। जी।
सो दैट इज़ वाई जो Electric vehicle पॉलिसी को हमने बहुत मेहनत के साथ और कंसल्टेशन बहुत की हमने इसमें, और सीएम साहब के गाइडेंस में इसको हमने ड्राफ्ट किया और एग्जीक्यूट कर रहे हैं।
जी। जी हाँ, तो एग्जीक्यूशन तो चल रहा है। अभी पॉल्यूशन, जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि पॉल्यूशन बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन दिल्ली में एक समस्या और है, शायद आपको पता होगा, ट्रैफिक जैम। ये बहुत ज़्यादा आजकल बहुत ही दिक्कत हो जाती है लोगों को। तो मतलब ट्रैफिक जैम क्या आप समझते हैं, क्या रीज़न होगा इसका, इसके पीछे, इसके लिए क्या आप सॉल्यूशन कर रहे हैं या आगे करने वाले हैं?
देखिए, ट्रैफिक जैम उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि ट्रैफिक को मैनेज किया जाना चाहिए।
Right.
So traffic management is a full time job और this has to be done by traffic police.
Right.
Although हमारी अब as a transport minister I am responsible कि हमारी बसें जो हैं वो ठीक तरीके से चलें, और उसके लिए हमने लगभग अब लगभग डेढ़ साल हो गया लगातार हमने एक पूरा एक प्रोग्राम लॉन्च किया हुआ है कि हमारी बसें जो हैं वो लेफ़्ट लेन में चलें।
हम्म। जी। लेफ्ट लेन में चलिए।
और उसके लिए you will be surprise to know कि आज भी पूरा लगातार डेढ़ साल हो गया है, आज भी हमारी 80 team, 80 teams every day they are monitoring, चलान कर रहे हैं।
जी।
बहुत ड्राइवर्स के हमने चलान किए हैं, जो बस लेन में व्हीकल्स पार्कड हैं उनके हमने चलान किए हैं।
जी।
So this is being done by the transport enforcement team.
जी।
तो हमारा ट्रांसपोर्ट का भी एक इन्फोर्समेंट विंग है, uh, उसको कर रहे हैं।
जी।
डीटीसी के अलग व्हीकल्स लगे हुए हैं, जो हमारे क्लस्टर की बसेस हैं उनके लिए अलग व्हीकल्स लगे हैं। और हमने एक बहुत स्ट्रिंजेंट ऑर्डर इशू किया ड्राइवर्स के लिए स्पेसिफिकली, और हमारे रिडक्शन बहुत हुआ है इसमें।
जी।
अपार्ट फ्रॉम ट्रैफिक जैम, ये ये पूरा जो एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है उसमें रोड सेफ्टी का।
जी।
काफ़ी मतलब आप सोचिए लगभग लाखों लोग जो हैं वो घायल होते हैं और लगभग हर साल I think if I am having the right numbers, डेढ़ हज़ार के आसपास जो है लोग they are involve in fatal accidents.
जी। जी।
तो जब से हमने ये बस लेन इन्फोर्स किया है कि लेफ़्ट में चलेंगे और बस लेन में चलेंगे, तो बसों के जो एक्सीडेंट हो रहे थे उसमें काफ़ी गिरावट आई है।
जी। जी।
सो I think जो हम कर पा, हमारे हाथ में है उसको हम कर रहे हैं। And I would appeal to Delhi police कि वो जहाँ जहाँ चोक पॉइंट्स हैं, देखिए ऐसा नहीं है कि पूरी दिल्ली में जाम लगता है, लेकिन जाम, लेकिन ट्रैफिक जाम ऐसा नहीं है कि सिर्फ दिल्ली में है।
Delhi. जी। कुछ, हाँ, पर्टिकुलर। हम्म।
अगर आप सिंगापुर जाएं वहाँ भी जाम है, अगर न्यूयॉर्क जाएं तो वहाँ भी जाम लगता है, लंदन में लगता है।
जी। जी। जी।
So but I think we have to manage the traffic. और कुछ चोक पॉइंट्स हैं दिल्ली में जहाँ पर I think specially in the peak hours वो लगता है।
जी।
If you manage that I think we will we will spend less time on the road and more time with the family or friends.
चीज़ें थोड़ी, हाँ। with Right right, ये तो आपने बहुत सही कहा। ठीक है, कुछ पर्टिकुलर जगह पर लगता है जाम, ये तो हम मान सकते हैं।
I'll just add uh, um, to the जो टॉपिक आपने ट्रैफिक जैम का किया। Now as a responsible government जो हमने आइडेंटिफाई किए काफ़ी पॉइंट्स जहाँ पर हैवी ट्रैफिक है, तो वहाँ पर हमने बहुत सारे फ्लाईओवर्स बनाए।
जी। हम्म, जी।
I am forgetting the numbers but लगभग सत्ताईस नए फ्लाईओवर जो है वो ऐड हुए हैं।
जी।
एंड काफ़ी जगह तो अब बिल्कुल सिग्नल फ्री है।
जी।
If you ring road पे अगर आप बात करें तो मेनली, तो अब राजा गार्डन की तरफ आप देखिए पूरा वो स्ट्रेच सिग्नल फ्री है।
हम्म। हम्म।
सिमिलरली धौलकुआं की से लेके बीकाजी, बीकाजी से आगे अगर आप चलें सराय काले खां और फिर नोएडा निकल जाएं, That entire stretch जो है वो भी सिग्नल फ्री है।
जी। जी। जी।
सो, जो चोक पॉइंट्स हैं और इम्पोर्टेंट जो ट्रैफिक, जहाँ पर ट्रैफिक ज़्यादा है, तो I think we keep doing surveys with P W D and transport department उसमें पूरा इन्वॉल्व रहता है।
जी।
और जो जो इनपुट्स आते हैं वी आर प्लानिंग, कहीं अंडरपास हमने प्लान किए हैं।
जी जी, कुछ पर्टिकुलर पैचेस हैं जहाँ पर जाम की प्रॉब्लम रहती है।
जी।
तो बैक टू ऑन ईवी, अगर लोग ईवी खरीदें, ईवी लोग खरीदना चाहते हैं, खरीद रहे हैं, आप कैसे उनको कन्विंस करेंगे कि वो और ईवी की तरफ जाएं, उनके मन में कोई सेकंड थॉट नहीं हो? तो आप क्या लोगों को कहना चाहेंगे कि उन्हें क्यों ईवी की तरफ जाना चाहिए?
देखिए, जब हमने ईवी पॉलिसी लॉन्च किया तो उसमें हमने बड़े एग्रेसिव टारगेट्स रखे हैं कि 2024 तक अ, हमारा जो टोटल रजिस्ट्रेशन है उसका 25% Electric vehicle होने चाहिए।
जी।
एंड if you recollect, लगभग दो तीन साल पहले हमारा जो ईवी रजिस्ट्रेशन व्हीकल का था वो सिर्फ एक या दो परसेंट था।
जी।
आज हम कंफर्टेबली we can say कि 9 से 10 परसेंट के बीच में हम ऑलरेडी हैं।
हम्म।
ऑल्दो हमारा टारगेट जो है वो 25 परसेंट का है, but I think every day and every year we are moving closer to the target.
जी।
और आई थिंक इसमें हमने 360 डिग्री इसमें हमने पब्लिसिटी किया, लोगों को कन्विंस करने के लिए हमने उनको एडुकेट किया कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ये फ़ायदे हैं।
जी। जी।
सबसे बड़ा फ़ायदा है कि कोई पोल्यूशन नहीं है। सेकंड, इसमें हमने इंसेंटिव्स काफ़ी दिए। अगर आप हमारी पॉलिसी देखें, और ये मैं नहीं कह रहा कि आ, हमारी जो दिल्ली Electric vehicle पॉलिसी है, it is not only one of the best in the country but it is one of the best in the world.
जी।
ये जो एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं, ये अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये मैं नहीं कह रहा या दिल्ली सरकार नहीं कह रही है।
जी, ये आपने।
This has been again and again at different forums, this has been acknowledged by जो लीडिंग एक्सपर्ट्स हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में। और उसमें हमने जो अलग अलग इंसेंटिव दिए, जैसे अगर आप गाड़ी कार खरीदते हैं तो उस पर लगभग डेढ़ लाख का इंसेंटिव है।
हम्म।
अगर आप टू व्हीलर खरीदते हैं तो उस पर पर किलोवाट आवर जो बैटरी है उस पर इंसेंटिव है। आपकी कोई पार्किंग चार्जेस नहीं है, आपका रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री है।
हम्म।
जो दूसरे वाहन है जो हम कहते हैं छोटा हाथी, वो उसके लिए फिर हमने एक और हमने उनको किया कि अगर पीक आवर्स में भी जो नॉट पीक आवर्स, जो नो एंट्री जब होती है, जब ये कमर्शियल गाड़ियों के लिए नो एंट्री होती है ना, यूजली पीक आवर्स में जो कमर्शियल गाड़ियाँ हैं उनकी नो एंट्री होती है ताकि ट्रैफिक और ना बढ़े।
जी। नो एंट्री जब होता है। जी जी। जी। जी।
सो, उसमें अगर आप छोटा हाथी जो I think technically we call them N one वाले जो शायद व्हीकल्स हैं ये यूजली इस पे गुड्स लेके जाते हैं जो, हाँ छोटे टेंपो जो हैं, तो वो अगर इलेक्ट्रिक है तो फिर पीक आवर्स में भी और नो एंट्री के टाइम भी वो जा सकता है।
यस यस। हम्म, लाइक टेंपो। जी।
So these are different kind of incentives which we have given. कुछ कैश इंसेंटिव्स हैं, कुछ दूसरे तरह के इंसेंटिव्स हैं।
राइट। राइट।
And I think I must congratulate Delhiites. मैं दिल्ली वासियों को बधाई देना चाहूँगा कि नई टेक्नोलॉजी होने के बावजूद उन्होंने इस टेक्नोलॉजी को अपनाया और बहुत अच्छे से अपनाया।
एक्सेप्ट किया। Right.
And I think I am looking forward कि नेक्स्ट कपल ऑफ ईयर्स में we achieve this twenty five percent target.
जी, ये तो अ, बहुत अच्छी बात है और अगर आप अचीव करते हैं तो ये दिल्ली वासियों के लिए एक फ़ायदे की बात है। अ, एक और मैं क्वेश्चन करना चाहूँगी, जैसे ईवी, जैसे हम लोग यहाँ पर ईवी चला रहे हैं दिल्ली के अंदर, अगर ई व्हीकल बाहर जाते हैं दिल्ली से बाहर, तो कैसे चार्जिंग के लिए सुविधाएं उनको मिलेंगी? तो मतलब काफ़ी ऐसा नहीं है कि सिर्फ दिल्ली में ही ट्रैवल किया जाता है, दिल्ली के बाहर भी ट्रैवल होता है, तो उसमें कैसे आपने सोचा है, कैसे फैसिलिटेट करेंगे आप
जी जी। देखिए, दिल्ली के बाहर तो जो दूसरी स्टेट्स हैं, जिस जिस तरीके से आ, अरविंद केजरीवाल जी का जो विजन है कि हमें दिल्ली को, आज से तीन साल पहले हम कहते थे कि दिल्ली को ईवी कैपिटल बनाना है, आज हम कह रहे हैं कि Delhi is the EV capital.
उनके साथ? हाँ। राइट, yes,
Highest number of electric buses जो हैं वो अब दिल्ली में है। 800 इलेक्ट्रिक बसेस पूरे देश में और कहीं नहीं है आ, किसी स्टेट में या शहर में।
जी,
आ, उसी प्रकार से जिस प्रकार से हमने जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चार्ज करने के लिए, चाहे हमारी बसेस के लिए वो चार्जिंग स्टेशन, चार्जिंग पॉइंट्स हैं, या जो पब्लिक की जो वाहन हैं, जो व्हीकल्स हैं, उनको चार्ज करने के लिए भी हमने पूरा नेटवर्क हम तैयार कर रहे हैं।
हम्म हम्म
ऑलरेडी हमारे साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा चार्जिंग पॉइंट्स हैं दिल्ली में, and this is the highest in the country.
जी,
किसी भी शहर में इतने चार्जिंग पॉइंट्स फंक्शनल नहीं है।
नहीं
um, हमारा टारगेट है कि आने वाले uh, कुछ सालों में अठारह हज़ार चार्जिंग पॉइंट्स दिल्ली में होंगे।
जी,
So eighteen thousand is a very big number and a very good number, ताकि जो भी Electric vehicle ओनर है उसको ये चिंता नहीं है माइंड में या मन में कि अगर मुझे नियरेस्ट चार्जिंग पॉइंट कहाँ है या मुझे चार्ज करने की अगर
very big, right right, हाँ, कि ज़रूरत पड़ती है तो।
ज़रूरत पड़े तो वो कहाँ होगी। तो आई थिंक उसी, अगर हमें देखिए पोल्यूशन ऐसा नहीं है कि पोल्यूशन सिर्फ दिल्ली में है,
हम्म हम्म
उतना ही पोल्यूशन गुड़गांव में भी है, उतना ही पोल्यूशन नोएडा और गाज़ियाबाद में भी है, उतना ही मेरठ में भी है।
हम्म जी,
तो I think with the same commitment and with the clear vision, I think जो दूसरी स्टेट्स हैं उनको भी मूव करना चाहिए कि जितने ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स उन वहाँ भी और स्टेट में भी होंगे तो वहाँ भी पोल्यूशन कम होगा और we are moving towards a clean fuel.
hmm हम्म हम्म जी, Right,
तो अगर दूसरी स्टेट्स की बात करें तो फिर वहाँ भी चार्जिंग नेटवर्क जो है वो भी फिर उसी तरीके से, जैसे दिल्ली ने काफ़ी अच्छा इसमें स्टेप लिया है और काफ़ी लीड कर रही है, उसी प्रकार से और स्टेट्स को भी फॉलो करना चाहिए।
हम्म जी जी हाँ, तो ये आपने एक बहुत अच्छी बात की कि दूसरे स्टेट को भी ये चीज़ को अडाप्ट करना चाहिए। तो जो दिल्ली का अभी ट्रांसपोर्ट सिस्टम मॉडल है, तो आप इस मॉडल काफ़ी अच्छा काम कर रहा है ये, तो आप दूसरे स्टेट्स के Transport Minister को क्या कहना चाहेंगे, उनको कैसे ये अडाप्ट करना चाहिए, उनको और क्या करना चाहिए?
नहीं, उसमें I I I request them appeal कि आप दिल्ली मॉडल फॉलो करें, जो अरविंद केजरीवाल मॉडल है गवर्नेंस का, उसको फॉलो करें।
जी जी,
अगर मेरी कहीं ज़रूरत पड़ती है तो मैं तो खुद वहाँ जाकर जाने को तैयार हूँ किसी स्टेट में, और अगर दिल्ली की या ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की ज़रूरत है तो we are all out to help them in every way.
जी, जी, ये बहुत अच्छी बात कही आपने। एक चलते चलते एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगी कि हर बार विंटर के टाइम पर एक विंटर एक्शन प्लान आता है गवर्नमेंट की तरफ से, आप सरकार की तरफ से, इस बार का क्या प्लान रहने वाला है?
देखिए, विंटर एक्शन प्लान जो है वो It is rolled out by the environment minister.
Yes.
तो uh, मैं उसके बारे में, but I am sure I think already I was reading somewhere in the newspaper कि विंटर एक्शन प्लान और इस बार और एग्रेसिवली उसको प्लान किया जा रहा है, तो उसके बारे में मैं कुछ ज़्यादा नहीं कहूँगा अभी।
<laughs> जी।
लेकिन हमारा जो एक्शन प्लान है मैं उसके बारे में बात कर सकता हूँ।
जी जी।
तो हमारा एक्शन प्लान है कि 2023 के अंत तक हम दिल्ली की सड़कों पे लगभग 1900 से 2000 इलेक्ट्रिक बसेस आप दौड़ते हुए देखेंगे, जो कि सीएम साहब ने भी, और ये हमारा सिर्फ अभी कहना नहीं है, काफ़ी बार मैंने सुना है कि ये ख्याली पुलाव हैं और ये नहीं होगा, ऐसा नहीं है।
जी। जी।
आठ सौ बसें ऑलरेडी हो गई हैं, लगभग ग्यारह ग्यारह सौ बसें हम दिसंबर तक हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो दिल्ली की सड़कों पे दौड़ती हुई दिखें।
जी।
उसका पूरा हमारा इंडक्शन प्लान है और 2025 के अंत तक हमारे दिल्ली की सड़कों पे 8000 इलेक्ट्रिक बसेस आप दौड़ते हुए देखेंगे।
जी।
ये एक बहुत बड़ा स्टेप होगा पोल्यूशन को कम करने में।
जी।
और मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि एवरी हमारी जो एक बस है वो 200 किलोमीटर चलती है, इतने कोई प्राइवेट व्हीकल नहीं चलता है।
जी। नहीं जानता।
तो इसका मतलब हमारी एक बस पूरे साल में सत्तर हज़ार किलोमीटर चलेगी।
हम्म।
तो आप सोचिए आठ हज़ार बसें कितने किलोमीटर चलेंगी, लाखों किलोमीटर जो है वो एक दिन में हो जाएंगे।
कितने किलोमीटर, लाखों किलोमीटर। राइट।
और every bus, electric bus which travels for one kilometre, मैं रिपीट कर रहा हूँ, हर एक इलेक्ट्रिक बस जो एक किलोमीटर चलती है वो लगभग 800 ग्राम कार्बन को बचाती है।
जी। जी।
तो इसका मतलब कि जब हमारी 8000 इलेक्ट्रिक बसेस चलेंगी तो लगभग 4.67 lakh ton of CO2 emission will be saved.
जी।
तो एक बहुत बड़ा नंबर है और जितने ज़्यादा इलेक्ट्रिक वाहन जो हैं दिल्ली की सड़कों पे दौड़ेंगे उतना ही दिल्ली का पोल्यूशन कम होगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि हम इस गोल को हम 100% अचीव करेंगे। और अगर हम जितने ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को दिल्ली की सड़कों पे, चाहे वो हमारी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बसें हैं, चाहे प्राइवेट इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, तो उतना ही दिल्ली की सड़कों पे पोल्यूशन कम होगा और उसके साथ साथ जो नॉइज़ पोल्यूशन है वो भी कम होगा।
जी। जी जी। तो आपका सपना बहुत बड़ा है और हमें पूरी उम्मीद है कि आप इस सपने को पूरा करेंगे। Thank you so much Kailash ji, आपने हमें टाइम दिया।
Thank you, thank you, thank you.
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपके पास दिल्ली सरकार से कोई सवाल है पूछने के लिए या कोई सजेशन है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।